Hello everyone, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Neelam Ki Recipes, मैं हूं नीलम। तो आज Neelam Ki Recipes में आपके साथ ये ब्यूटीफुल सा फ्लावर सैलड डेकोरेशन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए रेड रेडिश मैंने लिया है और इसको इस शेप में कट कर लेंगे। उसके बाद पतले पतले स्लाइसेस हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, जिससे कि मैं लीफ बनाते वक्त भी बिल्कुल इस तरह का कटिंग करती हूँ। तो अब इससे हमें क्या बनाना है कि इसे फ्लावर शेप देना है। तो इसको इस तरह हम लगा लेंगे। आप जिस तरह मैं डेकोरेट कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरह से डेकोरेट कीजिएगा। ये देखिए तो बहुत सिंपल तरीके से फ्लावर बन जाता है। अब यहाँ पे पांच स्लाइसेस मैंने लिया है पतले पतले, और सेम इसी तरह से इधर भी कर लेंगे। तो ये देखिए, क्योंकि जब सैलेड का डेकोरेशन होता है तो प्लेट हमारा और भी खूबसूरत लगे, या आप स्कूल कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रही हैं तो वहाँ पे बहुत ही आसानी से हमको डेकोरेट ऐसे इस तरह से आप कर सकती हैं। और यहाँ पे अभी देखिए मैंने बताया है ये कटिंग करना, तो ये जो हमारा कुकुम्बर होता है उसका पीछे वाला पार्ट होता है तो वो डार्क होता है थोड़ा सा, तो वहाँ पे ये कटिंग आप पतले पतले कर लीजिए और इसको सर्कल शेप में हम देंगे तो ये बहुत ही अच्छा लुक आता है इसका। मैंने इसको पहले भी आपको बताया है। ये देखिए एक बात का, ये डेकोरेशन करते समय एक बात का ध्यान रखिएगा कि डेकोरेशन बहुत पतले पतले, सॉरी कटिंग बहुत पतली पतली होनी चाहिए। फिर आप लोग पूछते हैं कि नाइफ़ मैं कौन सा यूज़ करती हूँ, तो नाइफ़ मैं ले लेती हूँ, बस सिंपल सा एक होता है कि कोई स्पेशल नाइफ़ यूज़ मैं नहीं करती। हाँ, नाइफ़ यूज़ ख़ास तौर से सैलेड वाला नाइफ़ एकदम शार्प होना चाहिए, क्योंकि पतली पतली कटिंग जब हम करते हैं तो उसको कट करने में आसानी होती है, क्योंकि अगर आपकी नाइफ़ शार्प नहीं रहेगी तो कटिंग जो है पतली पतली नहीं हो पाएगी। तो इसलिए कटिंग को ध्यान में रखते हुए शार्प नाइफ़ का आप यूज़ करें, जो कि अच्छा होता है हर तरह से। और ऑनलाइन आप मंगा सकती हैं नाइफ़ को, या आप किसी भी क्रॉकरी दुकान से भी नाइफ़ को आप ले सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह मैंने डेकोरेट कर लिया, तो ये फ्लावर आपका कितने अच्छे तरीके से डेकोरेट हो गया। ये देखिए, तो इस तरह छोटी-छोटी डेकोरेशन करके आप अपने प्लेट को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसे, क्योंकि इसे बनाना इतना हार्ड नहीं होता है जितना ये देखने में लगता है। तो इसलिए आपको अब ये वीडियो कैसी लगी, जहाँ भी कोई प्रॉब्लम आ रही हो कमेंट करके आप पूछ सकती हैं। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर कीजिएगा, मुझे फॉलो कीजिएगा और मेरा चैनल Neelam Ki Recipes को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए इसी तरह और यूनिक और भी अच्छे डेकोरेशन।